Good morning everyone, welcome back to my channel कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरी जो पहली वीडियो कल गई उसमें आप लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया जिसको देखके मेरे होसला जो है काफी बढ़ चुकता है और मैं आप लोगों के साथ आगे जुड़ी रहू हूँ इसके लिए जो है मैं अपनी दूसरी वीडियो लेकि आप लोगों के सामने आई हूँ लेकिन सब से पहले मैं आप लोगों का धन्यवाद करना चाहती हूँ जो आप लोगों ने मेरे को इतना पसंद किया और अपने साथ जुड़े रहने के लिए मेरे को दूसरी वीडियो बनाने के लिए मेरा होस्ता बढ़ा है इस चीज के लिए मैं आप लोगों का दिल से धन्यवाद करती हूँ तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने आज अपना व्लोग को मॉर्निंग से स्टार्ट किया है तो अभी मेरा नाश्ता वगेरा कुछ नहीं हुआ है मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में बोला था कि मैं आपको मास्क वगेरा बनाना सिखाऊंगी तो पहले मैं अपना नाश्ता वगेरा नेक्स्ट बनाते हुए तो गाइज मेरा नाश्ता वगेरा हो चुका है और मैं आ चुकी हूँ आपनी मशीन पर अब हम लोग मिलके जो है मास्क बनाएंगे तो पहले सबसे पहले आपको क्या करना है कॉई भी कपड़ा ले लिजे कॉटन का होजरी का या कोई भी अभी लेबल आपके पास जो कपड़ा होगा वो ले लीजिए और उसको इस तरह से डबल कपड़ा रखे आठ वाय आठ का जो है हम एक स्क्वाइर पीस काटेंगे उसको हम ले लेंगे डबल बस यह ध्यान रखना डबल लेना है हमने अब हमने क्या करना है कि इसकी एक सिल यह जो किनारे हैं दोनों साइड पर हमने इसमें सिलाई मार दिया अब हम इसको क्या करेंगे इसको खोल के इसको हम सीधा कर लेंगे यह मैंने सीधा कर लिया और इसको अपने हाथों की सायता से हलका से प्रेस कर दीजिए ताकि यह कपड़ा अच्छे से बैठ जाए तो मैंने कपड़े को अच्छे से बठा दिया अब हम इन्च टेफ की सायता से इसमें जो है 2-2 इंच की दूरी पे एक निशान लगाएंगे मैंने 2-2 इंच की दूरी पे 3 निशान लगा ली है इसको हम दूसरी साइड ही इसी तरीके से लगाएंगे अधनिया दैटेट निशान्म लगा लीहीं अब हम इन निशानों को पकड़ते हुए तीन टालें गें या बढ़ी बड़ीने डालने हमने। चोटे-चोटी डालनी है हम तो इस तरीके से हम जो है प्लेट्स लालेंगे है और सिलाइसेश को दबा देंगी कि मैंने एक साइट पर पलिटे डाल दिये और हमने दूसरी साइट पे भी इसके बिलकुल अपोजिट पेले हमने साइट को उपर की और प्ले डाले था है अब अपने कपड़े को पकड़के नीचे की और लाना है और सिलाई लगाते हुए इधर से भी हम प्लेटों को दबा देंगे इस तरुके से आजाएगे इसको अच्छे से जो है अपने हातों की साथ से अच्छे से बिठा दीजिए अब मैंने ये दो पट्टियां ली है ये डेडिंग चौड़ी है इसके किनारे पे हम इसको दबाएंगे ताकि जो है थोड़ा फिनिशिंग आजाए ये सिलाई जो देखने में अच्छी नहीं लग रही है तो हम इस पट्टी की सायता से जो है हम इसको अब अच्छे से हम खोलके अब हम मास्को पलटके इसको हम एक फोल्ड करेंगे और दूसरा फोल्ड करते हुए बहुत ही पिनिशिंग से इसकी सिलाई लगा देंगे अब आ हम दूसरी disp हैड बे इसी तरीके से पट्टी लगा देंगे अब मैंने ये दोनो साइड इस तरीके से दोनो पट्टि या जो है लगा ली है हमारे मास्क इस तरह से त्यार हो गया अब हमने क्या करना है इस मास्को फोल्ड करके है इसके सेंटर पे जो है हमने एक छोड़ा सा कट लगाना है दोनों साइड ताकि जो हम बाधनी के लिए इसमें पटी लगाएंगे वो बिल्कुल हमारी बराबर से आए मैंने दोनों साइड देखिए एकट लगा लिया है अब मैंने दो पटियां लिये हैं इस तरीके से जो मेरी 1.5 इंच चोड़ाई में है और 32 या 33 इंच के लगभा होंगी ये पटियां लेकिन अगर आप 35 इंच भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है आप अपने सुविधा कि अनुसार पर उसको लग सकते हैं आपको कितनी लंबी पटि बादने के लिए चाहिए या क्या चाहिए मैंने इसको 32 या 33 इंच की करीब लिया है अब हम इन पटियों को भी जो है फोल्ड करके एक सेंटर पर टक का निशान लगा देंगे ताकि हमारी दोनों साइड से पटिया बरावर से आए इस तरीके से मैंने यह लगा दिया अब इसको हमने मास की ओपर रखके दोनों टक्स को आपस में मिला के हमने यहां से इसमें सिलाई लगा देनी है इस तरीके से हमने यह सिलाई लगा दिया अब हमने इसको इस तरीके से प्रेस अब कि यहां से जो है कि फोल्ड करना है दोनों को अंदर की साइड मोड के सिलाई लगाने इस तरीके से इस तरीके से कर दो कर दो कर दो कशले के अगया को तो यह मैस्क नोलेकों सब्सक्राइर दो वैस को टेंद। आराम से और बहुत ही कम समय में बन जाता है वेस्ट कपड़े से तो आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा। तो ङाइस मेरा यह मास्क बनके तैयार है मुझे बता है आप लोगों ने भी से मेरे साथ जरू ट्राई किया होगा तो please comment में लिखियेगा कि आप में से कौन-कौन है जिनोंने मेरे साथ ये ट्राई किया था तो guys ये बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला mask है जो भर में वेस्ट मटीरियल से बन जाता है और इसको पहन के भार जाने से हमें अपनी सुरक्षा भी करनी है और दूसरों के भी सुरक्षा करनी है उमीद करती हूँ कि जैसे आपने मेरे को पहली वीडियो में प्यार दिया वैसे ही आप मेरे इस वीडियो को भी प्यार देंगे तो प्लीस लाइक, शियर और सबस्क्राइब जरूर कीजेगा मैं मिलती हूँ आपसे एक नही वीडियो के साथ तो बाबाई